चलो एक question solve करते हैं, जो कि recently अभी PwC में data analytics के interview में पूछा गया था, question बहुत ही easy है, you just need to work on the logic building skills, question क्या है, वो समझते हैं, so एक list mention था, list के अंदर कुछ value था, like 1, 3, 4, 2, 2, 3, हमें return करना था, all the duplicate integer in the form of list, so अगर आपको पता होगा, python में data structure होता है, that is called set, और set क्या करता है, हमारे data से unique value को find out करता है, so हम लोग क्या करेंगे हापे, हम लोग यहापे set use करके, easily duplicate data को list के format में print कर सकते हैं, कैसे समझते हैं, so let's check, हमार पास यहापे s1 है, that is called set 1, and s2 है, that is called set 2, so हम लोग क्या करेंगे, यहापे set create करेंगे सबसे पहले, set 1 and set 2, and उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमार पास data है, list के format में, इस list के data को हम लोग एक एक करके, iterate करेंगे, and अगर वो data set 1 के अंदर present नहीं है, तो उसको present करेंगे, अगर present है, तो वो duplicate है, it means उसको s2 के अंदर हम लोग push कर देंगे, कैसे start करते हैं, so सबसे पहले 1 से start करते हैं, first variable, so 1 available नहीं है, यहापे 1 आ जाएगा, set 1 के अंदर, again 3 available नहीं है, so 3 आ जाएगा, again next 4 available नही है, so 2 आ जाएगा, again 2 है हमारे पास, and 2 s1 के अंदर present है, तो इसको हम लोग कहां के पुश्ट के अंदर, again 3, 3 जो है present हमारे पास s1 के अंदर, so 3 को भी हम लोग push करेंगे, कहां पे, s2 के अंदर, and उसके बाद इस data को हम लोग convert करेंगे, कहां पे, list के format में, एही तो logic था, so इ इजली आप question को solve कर सकते हो, answers अब label है, description में check कर सकते हो, आप याप